जै माँ भगवती सुरकंडा साथियों आज हम दर्शन करते हैं माँ सुरकंडा के सुरकंडा देवी मंदिर सुरकुट परवत पर डिस्ट्रिक्ट टेड़ी गडवाल में उत्राखंड में 2750 मीटर की उचाई परस्तित है यह स्थान उत्राखंड का प्रसिद्ध सिद्ध पीठ है सुरकंडा मा मंदिर के पास धनौल्टी और चंबा मुख्य हिल स्टेशन्स हैं पहले सुरकंडा माता मंदिर के लिए कद्दू खाल से 3 किलो मीटर की चड़ाई पैदल या पोनी से की जाती थी लेकिन अब सरकार ने इस शेत्र में रोपवे बना दिया है जिससे यात्रियों को काफिस विदा हो गई है मंदिर से उत्तर की और हिमाले की पहाड़ियां और दक्षन की और देहरादून और रिशीकेश देखे जा सकते हैं मंदिर घने जंगल से घिरा है और यहां रौसली के व्रिक्ष देखे जा सकते हैं पहले रौसली की पत्तियां लोग दर्शन करके घर में प्रसाद के रूप में लाते थे और उन्हें सहेज के रखा जाता था धार्मिक मानेता के अनुसार हमें मंदिर से जो फूल पत्तियां मिलते हैं उन्हें हम सहेज कर घर के पूजा स्थान में रखते हैं कुछ लोग माता के मंदिर को सिद्ध पीठ मानते हैं और कुछ शक्ति पीठ वे मानते हैं कि यहाँ शिव सती कथा प्रसंग के अनुसार माता का सिर गिरा इस कारण सिर खंडा से सुरुकंडा बना मुख्य मंदिर के अलावा मंदिर में अन्य छोटे मंदिर हैं वा परिसर में शिव जी, हनमान जी वा भैरव वावा के छोटे मंदिर भी हैं जर्धारी गाउं के लोग सुरुकंडा मा के माईके वाले माने जाते हैं उसी गाउं के लोग यहां पुजारी हैं और हर तीन साल में जर्धार गाउं के वासी मा को नवरात्रों में माईके बुलाते हैं और फिर मा की भावपून विदाई होती हैं सुरुकंडा मंदिर में लोग ढोल दमोल बजा कर मा की पूजा करते हैं शद्दालू जागर गाते हैं और मा का प्रवेश भी होता है कुछ भग्तों पर हम उत्राखंड के लोगों के लिए पूजा में दεवताओं का मनुश्य में प्रवेश एक उत्तम सत्य है जिस परंपरा को हम मानते हैं यह उत्राखंड की सांस्कृतिक परंपरा है, यह हमारी आस्था है, अपनी मा का हर रूप संतान को आनंद और प्रसनता देता है, यह शेत्र साल में जाज़ा तर ठंडा ही रहता है, मंदिर में गंगा दशेहरा धूमधाम से वनाया जाता है, साथियों मेरे साथ दिव्य स्थानों के दर्शन करने के लिए और जानकारी पाने के लिए, प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब दिस चैनल, जै माता दी